एसूज ने कुछी दिन पहले Zenfone AR को इंडिया में लॉंच कर दिया है इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा इस हैंसेट की खासियत क्या है और इसका प्राइस क्या है देखते रहिए नमस्कार दोस्तों मैं हूँ गोगी और यह है एसूज Zenfone AR इस हैंसेट की खास बात यह है कि इस पर तीन कैमराज आते हैं जो Tango टेकनोलोजी और Google Daydream VR टेकनोलोजी को सपोर्ट करते हैं इस हैंसेट की खास बात यह है कि आप internal navigation भी कर सकते हैं मतलब अगर आप building के अंदर है तो वहाँ पर भी आप navigation कर सकते हैं यहाँ पर आप जो demo देख रहे हैं वो वही कर रहा है एक रूम से दूसरे रूम जाने के लिए कितना distance है आपको यह बता रहा है और आपको guide भी करता है AR का मतलब है augmented reality मतलब यह कि जो real world है और जो virtual world है उन दोनों को यह mix up कर देता है यह demo से आपको बहतर idea मिल जाएगा यहाँ पर presenter ने एक सोफे को virtually create किया हुआ है stage के उपर है नहीं लेकिन वो देख सकते हैं अपने smartphone पर तो यह सारी चीज़े इस smartphone पर possible है चलिए सबसे पहले हम बात करते हैं इस handset की specification की यह dual sim handset है जो snapdragon 821 quad को powered है screen जो है वो 5.7 inches का है super remote screen है और इसका जो resolution है वो है quad HD resolution 2560 by 1440 pixels camera की अगर बात करें तो इस पर है Asus का track cam system जिस पर आपको मिलेगा 23 megapixel का primary camera motion tracking camera और depth sensing camera और यह सारी चीज़े काम करती है Tango technology के साथ में build quality और finishing is handset की काफी अच्छी है इसका जो weight है 170 grams है और इसमें आपको मिलेगा 3300 mAh का non-remiable battery quick charge 3.0 support करता है front camera 8 megapixel का है यह handset 8.9 mm slim है और इस पर fingerprint sensor पी आता है इस handset पर आपको मिलेगा 8 GB RAM और 128 GB internal storage space इसमें built-in NFC भी है यहाँ पर मैं AR technology का इस्तमाल कर रहा हूँ real world में मैंने एक object create किया हुआ है देख सकते हैं कि किस तरीके से real world और virtual world को आप mix up कर सकते हैं तो यह जो tango technology है यह काफी नई है बहुत ही limited handsets पर आपको यह technology देखने को मिलेगी इस technology का उपयोग demonstrations के लिए, shopping के लिए और school में भी बहुत अची तरीके से इस्तमाल किया जा सकता है Asus के launch event पे एक और demo हमें दिखाया गया था जिससे आपको idea मिल जाएगा कि किस तरीके से car जो showrooms है वो भी इस technology का इस्तमाल कर सकते हैं यहाँ पर आप देख सकते हैं virtually यह car को stage पे इसे create किया गया है, reality में आपको यह car तो नहीं दिखेगी लेकिन आप इसे smartphone के जरीए देख सकते हैं आप इस car का color भी change कर सकते हैं और वो car एक exact position पे है, मतलब कि आप car के आजू-बाजू घूम भी सकते हैं यहाँ पर आप देख सकते हैं कार का color change कर दिया गया है, इतना ही नहीं आप गाड़ी के अंधर भी जा सकते हैं तो देखे किस तरीके से presenter को वो सारी चीज़े दिख रही है smartphone पर और हमें यह सारी चीज़े बड़े screen पर दिख रही है तो इन demo से आपको काफी अच्छा idea मिल गया होगा कि यह जो AR technology है यह किस तरीके से future में काम आ सकती है education sector में भी इस technology का बहुत अच्छी तरीके से उपयोग किया जा सकता है और shopping के लिए भी उधारन के तोर पे यहाँ पर इस demo में आप देख सकते हैं कि आपके room के लिए अगर आपको एक chair खरीदना है तो वो chair आप अपने room में रख कर देख सकते हैं virtually AR technology का इस्तमाल करके तो खरीदने से पहले दो चीज़े आप देख सकते हैं पहला यह कि जो chair है वो आपके room में properly fit होगा या नहीं और दूसरा fit होने के बाद वो कैसे लगेगा उसके बाद में अगर आप चाहे तो वो chair को खरीद सकते हैं तो यह AR technology कमाल की technology है लेकिन यह काफी नहीं है और हो सकता है कि आपको ज़्यादा applications नहीं मिले लेकिन धीरे धीरे जैसे जैसे AR compatible handsets market में launch हो जाएंगे यह technology और भी सस्ती हो जाएगी और और भी applications हमें मिल जाएंगे Asus Zenfone AR बहुत ही advanced किसम का smartphone है और यह बहुत ही महिंगा है इसका जो price है इंडिया में वो है 49,999 रुपीज पूरे 50,000 रुपए इसकी technology तो काफी impressive है लेकिन सवाल यह आता है कि क्या आप यह headset खरीदेंगे 50,000 रुपए में या फिर Samsung Galaxy S8 के लिए जाएंगे अपने comments जरूर दीजिए इस वीडियो को like कीजिए शेयर कीजिए और मेरे channel को subscribe कीजिए धन्यवाद